नमस्कार, Capital TV का खास शो राहुल का अग्निपथ देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। rahul gandhi अपने अग्निपथ पर एक बार फिर से निकलने की तैयारी में है। Bharat Jodo Yatra के बाद rahul gandhi एक और यात्रा निकालने की तैयारी कर रहे हैं। संभव है कि ये यात्रा Arunachal Pradesh के Pasighat से Gujarat के Porbandar के बीच निकाली जाए। मतलब पूर्वी हिस्से से पश्चिमी भाग के बीच Bharat Jodo Yatra पार्ट टू को निकाला जाएगा। कांग्रेस के महाअधिवेशन के समापन समारोह में कांग्रेस के नेताओं ने इस बात का कई बार इशारा भी किया। Jairam Ramesh ने भी पूरा प्लान बताया। पर सवाल यह है कि आखिर क्यों एक बार फिर से rahul gandhi अपने अग्निपथ पर चलेंगे, क्यों कांग्रेस को इस यात्रा की जरूरत पड़ रही है, इसी पे चर्चा करेंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
एक बार फिर से क्यों कांग्रेस Bharat Jodo Yatra पार्ट टू की तैयारी कर रही है?
देखिए, कांग्रेस की यात्रा नहीं है ये, ये rahul gandhi की यात्रा है। बेसिकली कांग्रेस और rahul gandhi के बीच इस इस मायने में अंतर देखा जा सकता है। कांग्रेस में कई ऐसे नेता हैं जो rahul gandhi को पसंद नहीं करते हैं, लेकिन उनकी मजबूरी है कि वो rahul gandhi का साथ दिखाने की कोशिश करते रहे। वो मजबूरी इसलिए है क्योंकि अब गांधी परिवार से अलग किसी को नेतृत्व संभालने का मौका नहीं मिल रहा है। और अब जबकि पहली बार की यात्रा rahul gandhi की जो रही वो पूरी तरीके से फेल है, और rahul gandhi जो कोशिश कर रहे थे कि कहीं ना कहीं उनकी छवि में सुधार होगा, वो सुधार नहीं हुआ। rahul gandhi अपनी छवि को लेकर कॉन्शियस थे कि अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने वो चुनौती बन पाएंगे, लेकिन यात्रा का कंक्लूजन जो हुआ उसमें क्या हुआ, सारी पार्टियों ने एक एक करके rahul gandhi को रिजेक्ट करना शुरू कर दिया। इक्कीस पार्टियों ने उनके आमंत्रण को स्वीकार नहीं किया। स्वीकार नहीं करने का मतलब यही था कि वो उस कद्दावर नेता जो पार्टी के होते हैं वो वहां पर उपस्थित नहीं रहे। जो सहयोगी पार्टियां थी, जिन लोगों को लग रहा था कि वहां पर किसी को भेजा जाना चाहिए, वो छोटे-मोटे नेताओं को वहां पर भेज दिए। rahul gandhi उसी में खुश हो गए। लेकिन कांग्रेस के अंदर इस बात का मंथन चल रहा है कि आखिरकार कोई भी पार्टी जो सहयोगी पार्टी भी है वो भी rahul gandhi के साथ खड़ा होना क्यों नहीं चाहता है। अब राहुल की टीम को लग रहा है कि फिर से इनकी दूसरी छवि बनाने की कोशिश की जाए, लेकिन अधिवेशन के दौरान जो इस बात की चर्चा हुई है उसमें कांग्रेस के कई नेता इसके विरोधी हैं कि rahul gandhi को फिर से यात्रा पर जाना चाहिए।
वो चाहते हैं कि ये राहुल की जो यात्रा है वो कांग्रेस की यात्रा हो, जिसमें दूसरे नेताओं को भी मौका मिलना चाहिए।
लेकिन राहुल दूसरे नेताओं को मौका कहाँ देते हैं?
बिल्कुल नहीं दे रहे, और इसलिए प्रियंका गांधी का नाम भी आगे बढ़ाया जा रहा। अधिवेशन में जिस तरीके से भव्य स्वागत किया गया प्रियंका गांधी का, वो भी एक तरीके से इंडिकेशन था rahul gandhi के लिए कि अब आप कुछ समय के लिए विराम ले लो, कुछ समय के लिए प्रियंका गांधी को आगे बढ़ने का मौका दो। और अगर पार्ट वन यात्रा में आप थे तो ये rahul gandhi की यात्रा, Bharat Jodo Yatra जो नाम दिए, वो rahul gandhi की यात्रा नहीं होनी चाहिए, ये कांग्रेस की यात्रा होनी चाहिए और कुछ कुछ समय के लिए अलग-अलग नेताओं को मौका दिया जाना चाहिए, जिसमें rahul gandhi के बदले अभी प्रियंका गांधी का इस्तेमाल होना चाहिए। देखिए, Arunachal Pradesh में rahul gandhi का बड़ा विरोध होने वाला है और इस बात का तैयारी भी चल रही है, मंथन भी है कि नॉर्थ ईस्ट में rahul gandhi को लेकर या कांग्रेस को लेकर जो खींच है लोगों के बीच, वो सामने दिखाई पड़ रहा है चुनाव दर चुनाव। अभी नॉर्थ ईस्ट में अगर देखा जाए तो 25 लोकसभा सीटें हैं, उसमें से एक भी कांग्रेस के पास नहीं है। विधानसभा चुनावों में हर जगह पर कांग्रेस की पराजय हो रही है, हार हो रही है। मेघालय में सिर्फ चुनाव प्रचार करने के लिए rahul gandhi गए, उसके पीछे भी एक दूसरा आइडिया था कांग्रेस का कि मेघालय में जो rahul gandhi को भेज रहे हैं वो वहां के क्रिश्चियनों को लुभाने की कोशिश करेंगे। rahul gandhi के ऊपर जो बार-बार ये बताया जाता है कि इनके टी शर्ट के पीछे जनेऊ नहीं क्रॉस है, उस छवि को वहां पर भुनाने की कोशिश करने गए थे। क्रिश्चियन बाहुल क्षेत्र है और वहां पर कांग्रेस के दूसरे नेता भी गए थे, लेकिन rahul gandhi को भेजा गया कि जाके पादरियों से मुलाकात करें, अपने उन पुराने संबंधों का जिक्र करें कि भाई वो इटली से उनका गहरा संबंध है, कैथोलिक ईसाई से गहरा संबंध है, और इस आधार पर कांग्रेस को ये मौका दीजिए कि आगे मेघालय में भी क्रिश्चियनिटी को बढ़ावा दे सके। क्योंकि जब से भारतीय जनता पार्टी ने वहां पर नॉर्थ ईस्ट डेमोक्रेटिक अलायंस बनाया है, उसके बाद से वहां जो थोड़ा सा डर क्रिश्चियन मिशनरियों में है, इन लोगों ने प्रदर्शन भी किया था। लेकिन दूसरे स्तर पर इन लोगों को लगता है कि अभी तक नॉर्थ ईस्ट में हुआ क्या है। नॉर्थ ईस्ट में अभी तक कांग्रेस ने पूरी तरीके से वहां के खजाने को खाली किया है, कांग्रेस ने लूटपाट मचाया है नॉर्थ ईस्ट के डेवलपमेंट के नाम पर। और उसके साथ-साथ जैसे कश्मीर में सेपरेटिस्ट मूवमेंट चलता रहा, उसको बहाना बना के कश्मीर के पूरे घाटी के क्षेत्र को कांग्रेस फंड भी देती रही और उस फंड का इस्तेमाल या तो सेपरेटिस्ट करते रहे, अलगाववादी करते रहे, आतंकी करते रहे, या वहां की दो तीन पॉलिटिकल पार्टियां करते रहे। उसी तरीके से नॉर्थ ईस्ट में भी इन लोगों ने वही करप्शन का बिल्कुल दरिया बहाया और उन लोगों को प्रमोट किया जो करप्शन में शामिल थे, और वहां से पैसा कांग्रेस के खाते में आती थी, गांधी परिवार उसको ऑब्जर्वर होता था। अब राहुल गांधी का दूसरी समस्या नॉर्थ ईस्ट में यह है कि चीन के साथ जो भारत के संबंध रहे हैं और उसमें जो भूमिका रही है राहुल गांधी की, सोनिया गांधी की और कांग्रेस की, कांग्रेस और कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के बीच एमओयू, राजीव गांधी फाउंडेशन और दूसरे स्तर पर जो बड़ी बात मानी जाती है कि राहुल गांधी का संपर्क चीन के एम्बेसडर से, चीन की सरकार से कैसे रहता है, राहुल गांधी आखिरकार चीन से इतना घनिष्ठता क्यों दिखाते हैं, जबकि जयशंकर ने साफ-साफ कह दिया कि आपकी तरह हम लोग छुप छुपा के एम्बेसडर से मिलने के लिए नहीं जाते हैं। तो Arunachal Pradesh बॉर्डर एरिया है, वहां पर चीन के एग्रेशन के खिलाफ लोग एग्रेसिव रहते हैं और रा-, राहुल गांधी वहां से जाएंगे तो वहां पर भी विरोध का सामना करना पड़ेगा। लेकिन अब समस्या कांग्रेस के साथ है। समस्या कांग्रेस में यह हो गई है कि राहुल गांधी को फिर से सड़क पर लाना जरूरी है।
लेकिन कितनी बार राहुल गांधी को ये लोग लॉन्च करेंगे?
देखिए, राहुल गांधी को तब तक ये लॉन्च करते रहेंगे जब तक उसमें ईंधन बचा रहेगा, क्योंकि कांग्रेस के पास विकल्प तो है और उस विकल्प को पूरा करने के लिए स्रोत भी है, लेकिन वो विकल्प पर बात करने के लिए तैयार नहीं है। कांग्रेस में लगता है कि गांधी परिवार आउट तो कांग्रेस खत्म, जबकि ये अब भ्रम हो गया है। शुरू से गांधी परिवार का कब्जा रहा, जो नेहरू खानदान है जिसने अपने आप को गांधी से जोड़ लिया है, और इसलिए इन लोगों को लगने लगा है कि जब भी गैर गांधी परिवार के लोग कांग्रेस की जिम्मेदारी लेंगे तो फिर कांग्रेस के अंदर गुटबाजी तेज हो जाएगी, क्योंकि इन लोगों ने कांग्रेस का स्ट्रक्चर ही ऐसा बना के रखा है। जिस समय इंदिरा गांधी की सरकार थी उस समय कांग्रेस का स्ट्रक्चर उन्होंने अपने लेवल पर बनाया था कि सबकी कमान अपने हाथ में रखा जाए, और इसलिए क्षेत्रीय क्षत्रप जो पैदा हुए उस समय, वो बाद में जाकर राजीव गांधी के बाद सोनिया गांधी के कमान में कई जगहों पर अलग-अलग पार्टी टूटी और नए-नए नेता पैदा हुए।
लेकिन राहुल गांधी कुछ नया क्यों नहीं ट्राई कर रहे हैं? क्योंकि एक बार तो यात्रा वो कर चुके हैं, बात अलग है कि वो अब पूर्वी से पश्चिमी की तरफ आएंगे, लेकिन वो कुछ नया भी कर सकते थे। यात्रा की के जरिए वो और क्या दिखाना चाहते हैं?
देखिए, यात्रा के जरिए वो फिर से वही पुरानी बातें दिखाना चाहते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि अगर वो कोई भी दूसरी पॉलिटिकल एक्टिविटी में इन्वॉल्व होंगे तो उनकी बेवकूफ़ी धीरे-धीरे उभर के सामने आएगी। जिस तरीके से एक अधिवेशन में गए, उन्होंने आधा घंटा से ज्यादा भाषणबाजी की। अब आधे घंटे में उन्होंने क्या-क्या बोला, पहली बात तो यही है कि वो क्या कांग्रेस के अधिवेशन में बोलने के लिए जब जा रहे थे तो उस समय उन्होंने सोच रखा था कि हम अपने परिवार के बारे में, परिवार के संपत्तियों के बारे में, त्याग के बारे में ही बताएंगे। आपको कांग्रेस को एक नई ऊर्जा देने के लिए वहां बुलाया गया था। अधिवेशन में चर्चा कांग्रेस के स्ट्रेटजी पर हो रही थी, लेकिन rahul gandhi ने क्या शुरू कर दिया? rahul gandhi ने अपने घर परिवार, हम कैसे बचपन गुजारे, कैसे हम लोगों के घर की बात थी, वो अपनी बातें करने लगे।
अपनी अग्नि परीक्षा बता दी। जी
Bharat Jodo Yatra के बारे में जो बातें कही उन्होंने, वो सुन के किसी को भी हंसी आ सकती है। कांग्रेस के नेता वहां पर बैठे बैठे हंस रहे थे कि जब लड़की एक आई हाथ थामे तो हमको लगा कि priyanka gandhi के साथ जैसे भाई बहन का रिश्ता है वैसे हो गया, हम धीरे धीरे हमारा सारा ईगो खत्म हो गया।
जी, वो कहते थे कि हम किसी को भी टच करते थे, महसूस करते थे तो सारा ट्रांसमिशन मेरे अंदर आ जाता। ये कैसे बेवकूफी वाले बयानबाजी,
बिल्कुल वो वही बात है कि आप राजनीति में अध्यात्म लाने की कोशिश तो कर सकते हो, ला नहीं सकते हो। जिस तरीके का आपकी विचारधारा है, आप वाइब्रेशन ट्रांसमिशन की बात करोगे, आप बात करोगे कि हमारा ईगो खत्म हो गया सारा कुछ दि-, दिनों के अंदर ही, तो ये तो ये तो बताओगे कि ईगो था।
मतलब ईगो था।
पहले से आप युवराज बने हुए थे और Bharat Jodo Yatra में ही आपका वो सारा घमंड टूटा है। लेकिन उनके सलाहकारों ने जो ईगो की बात कही थी वो दूसरे स्तर पर rahul gandhi समझ गए। उनको घमंड तोड़ने की जो बात हो रही थी कि राहुल को यात्रा में उनके दूसरे घमंड टूटे, उनको लग रहा था कि यात्रा में चलेंगे तो लाखों करोड़ों कार्यकर्ता हमारे साथ जुड़ जाएंगे और फिर हमारी छवि ऐसी बन जाएगी दाढ़ी बढ़ा लेने से कि वो pm modi को चैलेंज कर सकते हैं। लेकिन वो घमंड टूटा है कि वो अब pm modi को चैलेंज नहीं कर सकते, भारतीय जनता पार्टी को चैलेंज नहीं कर सकते। और इसीलिए इन लोगों ने एक नई तैयारी शुरू की कि जो अधिवेशन में priyanka gandhi को देखकर लगा, उसके बाद कांग्रेस के जो rahul gandhi की टीम के लोग हैं उनको लगने लगा कि अब फिर से priyanka gandhi को अगर साइड करना है तो rahul gandhi को कुछ नए तरीके से आगे आना पड़ेगा।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो कांग्रेस ने हाल ही में अपनी Bharat Jodo Yatra को समाप्त किया है। rahul gandhi के नेतृत्व में कन्याकुमारी से कश्मीर तक चलने वाली इस यात्रा की काफी चर्चा भी हुई, पर चर्चा देश से ज्यादा विदेश में रही। जिस मकसद से rahul gandhi ने यात्रा निकाली थी वो मकसद तो फेल हो गया। अब देखना होगा कांग्रेस किस रणनीति के तहत अब दोबारा यात्रा पर निकलती है। आप अपनी राय कमेंट करके जरूर लिखें। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।